देवभूमि उत्तराखंड में मंडुआ एवं कोदे की खेती की इस खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मैं अभी बिल्कुल ऋषि मुनियों की देवभूमि और उत्तरकाशी टेहरी जिला के मध्य भाग में खड़ा हूँ। कटकेत एक जगह पड़ती है, बिल्कुल काफी नजदीक है कटकेत, यहाँ से दो किलोमीटर की दूरी पर। और ये मुझे नजर आ रही खेती, इसको मंडुआ बोला जाता है। ये देखिए बिल्कुल कई खेत मुझे नजर आ रहे हैं। और जहां तक मैं देवभूमि की बात करूं, छोटे छोटे खेत होते हैं, हालांकि काफी बड़ा खेत है, पूरा लगभग साढ़े छह फीट और सात फीट तक इसकी हाइट जाती है। अभी लगभग मेरे बराबर यानी लगभग साढ़े पांच फीट से लेके छह फीट तक ये लगा हुआ। जहां तक मैं इसकी बात करूं, उत्तराखंड सरकार ने इसको बढ़ावा का बहुत प्रयास किया है। इस कोदे और मंडुए की यदि बात करूं, ऐसा बारीक दाना निकाला जाता है, आटा बनता है इसका। जिस तरीके से राजस्थान में मक्का और चने का आटा गेहूं का होता है, उसी तरीके से ये मंडुआ यानी कोदा बोला जाता है। बहुत ही पेट के लिए काफी गर्म होता है, हालांकि बिल्कुल पावरफुल, पेट को साफ कर देता है। और यानी शुगर, थायराइड की जो प्रॉब्लम्स होती है पेट संबंधी, तमाम को चुस्त कर देता है, आंतों को मजबूत बनाता है। यदि आप दो रोटी खाते हैं तो आप लगातार कई घंटों तक काम कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, जब इसकी रोटी खाई जाती है तो आपको पानी की मात्रा ज्यादा पीना पड़ता है, ऑटोमेटिक बहुत प्यास लगती है इसकी रोटी खाने के बाद। मक्खन और चटनी यानी पुदीने की चटनी के साथ और रोटी इसके अंदर दाल को भी भर के इसकी बनाई जाती है। इसकी रोटियां बहुत ही टेस्टी रोटी, जो कि राजस्थान में मक्के की रोटी है उसी टाइप की होती है रोटियां।
सरकार को क्या कहना चाहेंगे आप?
और सरकार को चाहिए बढ़ावा देने का प्रयास तो किया गया दवाई के रूप में, यानी इसकी वाइन भी बनती है उबाल करके इसको, और वाइन के रूप में यानी बियर जो होती है, बियर में भी इसको डाला जाता है। बहुत ही शरीर के लिए यानी बॉडी के लिए बहुत ही पावरफुल होती है ये बियर और तमाम रोटियां। देखिए आज देवभूमि उत्तराखंड में कोदा एवं मंडुआ पर मेरी सीधे ग्राउंड जीरो की कवरेज। जय हिंद, जय भारत।